जय हिंद दोस्तों, Rakshit khanna के इस चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको तीन महत्वपूर्ण जानकारियां दूंगा, जैसा कि आप पीछे बोर्ड पर देख रहे हैं, और इसी के अनुसार कुछ मैसेज हैं, कुछ लेटर हैं, कुछ वीडियो है, वो भी मैं आपको साइड में दिखाऊंगा, वो भी आप चेक करेगा। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले एक छोटी सी गुजारिश कर रहा हूं, अगर आप पहली बार मेरा चैनल देख रहे हैं या फिर ये वीडियो देख रहे हैं तो आप मेरा चैनल सब्सक्राइब भी कर सकते हैं, जिसका नाम है Rakshit khanna, क्योंकि अच्छी जानकारियां, सही जानकारियां आपको मिलती रहती है इस चैनल के माध्यम से। और pension से जुड़ी जो प्रॉब्लम आती है उसका भी सोल्यूशन किया जाता है बीच-बीच में। इसका मैं आपको एक एग्जांपल दिखाऊंगा, एक उदाहरण दिखाऊंगा इसी वीडियो में। चलते हैं दोस्तों, आगे बढ़ते हैं। सबसे पहले जानकारी, खुशखबरी, फैमिली पेंशनर को मिला सर्कुलर 631 का एरियर, कितना? दो लाख छब्बीस हजार एक सौ सत्तासी रुपए। 7 मई को मिला Sparsh की तरफ से, यानी कल मिला। Rakshit khanna चैनल का धन्यवाद। लगातार एक साल से कार्रवाई करने के बाद बेटे को सफलता हासिल हुई। दोस्तों, अगर पूर्व सैनिक की डेथ हो जाती है, अगर पूर्व सैनिक को पूरा हक नहीं मिला होता किसी भी सर्कुलर का, और अगर उसकी डेथ होती है तो उसके बाद कार्रवाई करनी पड़ती है वाइफ को, स्पाउस को, या फिर उनके बच्चों को। अगर वाइफ या फिर स्पाउस सक्षम नहीं है हक लेने के लिए, तो फिर बेटा या फिर बेटी कार्रवाई करते हैं अपने पिताजी के लिए जिनकी डेथ हो चुकी है, उनके हक के लिए। दोस्तों, फिर वो हक मिलता है। एक बेटा अपनी मां को हक दिलाता है अपने पिता का, जिस पिता की मृत्यु हो गई है। जी हां दोस्तों, ऐसी एक पेंशनर है, इनका रैंक है ऑनरी नायब सूबेदार, इनकी डेथ हो गई थी पहले, इनको 631 का एरियर नहीं मिला था, वाइफ को, स्पाउस को भी नहीं मिला था। तो दोस्तों, इनके बेटे ने मेरे चैनल के वीडियो देखे, मेरे चैनल से जुड़े, और दोस्तों लगातार एक साल से कार्रवाई करते करते इनको एरियर मिल गया दो लाख छब्बीस हजार एक सौ सत्तासी रुपए। सर्कुलर 631 का एरियर मिल गया। बेटे ने अपनी मां के लिए यह सही कार्रवाई करी, मेरे चैनल का वीडियो देखकर, सही जानकारी पाकर। आप ये वीडियो देखें जो इन्हीं के बेटे ने बनाया है। आप पहले ये वीडियो देखें।
आज मेरी माँ को दो लाख छब्बीस हज़ार एक सौ सतासी रुपये Rakshit khanna सर के मार्गदर्शन के वजह से Sparsh ने मेरे अकाउंट में, माँ के अकाउंट में क्रेडिट किया। पिछले एक साल से मैं सीपी ग्राम्स पर शिकायत कंप्लेंट डाल डाल कर थक चुका था, लेकिन मुझे पूरा भरोसा था कि रक्षित सर के बताए हुए मार्ग से चलने से एक दिन ज़रूर मुझे पिछला एरियर मिलेगा।
Thank you Rakshit sir, आपके बताए हुए मार्गदर्शन से आज मेरा इतना बड़ा अमाउंट क्रेडिट हो सका है। Thank you so much.
तो दोस्तों आपने ये वीडियो देखा, ये इन्हीं के बेटे ने बनाया था। इन्होंने ये सबूत दिया है कि अगर आप सही जानकारी लेते हो, अगर आप सही चैनल चुनते हो, तो फिर आपको आपका हक देने से कोई मना नहीं कर सकता। स्पर्श जैसा सिस्टम भी आपको आपका हक दे देता है। तो दोस्तों मैं सैल्यूट करता हूं इन बेटे को, पिताजी की मृत्यु के बाद भी अपनी माताजी को सर्कुलर 631 का एरियर दिलवाया। तो ऐसी आप भी कार्रवाई कर सकते हैं, चाहे आप बेटे हो, चाहे आप बेटी हो, चाहे वाइफ हो, चाहे स्पाउस हो, चाहे आप खुद पेंशनर हो। अगर सही जानकारी लेते हैं तो आपका हक जरूर मिलेगा, एक ना एक दिन, भले ही लेट मिलेगा लेकिन मिलेगा जरूर। चलते हैं दोस्तों अगली जानकारी की तरफ। Rakshit khanna का चैनल उन पेंशनर को भी उनका हक दिलवाएगा जिनकी नॉन क्वालिफाइंग सर्विस है, जिनका अनविलिंग केस है। रिकॉर्ड मना करेगा, पीओआर मना करेगा, स्पर्श मना करेगा, लेकिन Rakshit khanna का चैनल उनको हक दिलवाएगा। जी हाँ दोस्तों, पहले मैंने वीडियो भी बनाया इस पे, जिनके अनविलिंग केस है, जिन्होंने अनविलिंग सर्टिफिकेट दे रखे हैं, जिनकी नॉन क्वालिफाइंग सर्विस है, जब एमएससीपी लेने के लिए जितनी आपकी क्वालिफाइंग सर्विस चाहिए, अगर उससे कम क्वालिफाइंग सर्विस है तो कैसे आपको एमएससीपी दिलवानी है, इसके लिए भी हम आवाज उठा रहे हैं। हम भारत सरकार के कुछ लेटर देख रहे हैं, कुछ कोर्ट के ऑर्डर देख रहे हैं, जिसके बेस पर आपको आपका हक मिल सकता है, आपको एसीपी एमएससीपी मिल सकती है। थोड़ा सा यहाँ पे टाइम लगेगा, थोड़ा सा आप मुझे समय दीजिए, हमारी टीम को समय दीजिए, और फिर दोस्तों हम इसके बेस पर आपको आपका हक दिलवा सकेंगे। तो हम अभी कार्रवाई कर रहे हैं अनविलिंग केस पर, और जिनकी नॉन क्वालिफाइंग सर्विस है उनको कैसे एमएससीपी दिलवानी है हम इसके बारे में देख रहे हैं। रिकॉर्ड आपको मना कर देगा, डायरेक्ट आप रिकॉर्ड को लिखेंगे वो आपको साफ मना कर देगा कि आप इनके रूल के अंतर्गत नहीं आते, आपको नहीं मिलेगा। लेकिन हम आपको किसी ना किसी तरीके से दिलवा सकते हैं, लेकिन इसके लिए आपको थोड़ा पेशेंस रखना होगा, धैर्य रखना होगा। एक ना एक दिन हम जरूर कामयाब होंगे। हम भारत सरकार के लेटर और कोर्ट के आदेशों के दम पर हम आपको आपका हक दिलवाएंगे। थोड़ा सा आप सब्र रखिए, जरूर आपको आपका हक मिल पाएगा। चलते अगली जानकारी की तरफ। स्पर्श पर माइग्रेट हुए कुछ पेंशनर की वाइफ की date of birth Sparsh ppo में मेंशन नहीं है। जी हाँ दोस्तों, कुछ मैं स्पर्श के ppo चेक कर रहा हूं, जिसमें पेंशनर की जो वाइफ है, स्पाउस है, उनकी डेट ऑफ बर्थ ही मेंशन नहीं है। कई बार नेम का जो कॉलम है, वाइफ का नेम ही नहीं है वहां पे, ना ही डेट ऑफ बर्थ है। दोस्तों आगे दिक्कत हो सकती है family pension लेने में, अगर आपकी डेथ होती है, आपकी मृत्यु होती है आगे। तो दोस्तों ये आप अभी से काम करवा लीजिए, अभी से आप सही करवा लीजिए। अपनी वाइफ की डेट ऑफ बर्थ ppo में, Sparsh के ppo में दर्ज करवा लीजिए, मेंशन करा लीजिए। अगर नाम मेंशन नहीं है Sparsh के ppo में तो नाम भी मेंशन करवा लीजिए। इसके बहुत से तरीके हैं, मैं आपको तरीके बता देता हूं। कोई सा तरीका आपके समझ में आता है या जिसके बेस पर आप कार्रवाई कर सकते हैं वो आप करिए, लेकिन वाइफ की कोई भी डिटेल Sparsh में नहीं छूटी होनी चाहिए, चाहे नाम हो, चाहे डेट ऑफ बर्थ हो, चाहे कुछ भी हो, सब कुछ Sparsh ppo में मेंशन होना चाहिए। दोस्तों अब तरीके कौन-कौन से हैं Sparsh पर पार्ट टू ऑर्डर अपलोड करना। जी हां दोस्तों, Sparsh पर आप पार्ट टू ऑर्डर अपलोड करें, इसके बेस पर आपकी सारी चीजें करेक्ट हो सकती हैं। अगर फिर भी नहीं होता तो रिकॉर्ड को आप एक लेटर फॉरवर्ड कराएं जिला सैनिक बोर्ड से। जिला सैनिक बोर्ड से आप लेटर फॉरवर्ड कराएं, उसके साथ सारी कॉपी अटैच करें, जिसमें डिस्चार्ज बुक की कॉपी अटैच करें, जिसमें आधार कार्ड की कॉपी अटैच करें, पैन कार्ड की कॉपी अटैच करें, या फिर कोई दूसरा डॉक्यूमेंट अटैच करें जिसपे ये पता लगता हो कि ये चीज सही है, ये चीज हमें सही करवानी है। पार्ट टू ऑर्डर भी, उसकी कॉपी भी आप अटैच कर सकते हैं। तो सारे डॉक्यूमेंट लगा के लेटर लिखकर आप भेजेंगे अपने रिकॉर्ड ऑफिस को, फिर आगे चलकर आपका Sparsh में ठीक हो पाएगा। डिस्चार्ज बुक की कॉपी, आधार कार्ड की कॉपी भी आप अपलोड कर सकते हैं Sparsh पे। जैसे कई पेंशनर बोलते हैं कि हमारे पास पार्ट टू ऑर्डर नहीं है, तो क्या हम आधार कार्ड की कॉपी अपलोड कर सकते हैं? बिल्कुल कर सकते हैं, क्योंकि आजकल के टाइम में आधार कार्ड एक वैलिड प्रूफ है। आधार कार्ड की कॉपी हर एक जगह पहुंच रही है, हर एक जगह दिखाई जा रही है, तो आप आधार कार्ड की कॉपी भी लगा सकते हैं। लेकिन शर्त यह है कि आधार कार्ड में जो नाम है और जो डेट ऑफ बर्थ है वो सही होनी चाहिए, तभी आपका Sparsh ppo करेक्ट हो पाएगा। तो ये काम आप करवा लीजिए, नहीं तो आगे चलकर दिक्कत होगी। मैं आपको समय-समय पर अपनी वीडियो के माध्यम से ये समझाता आता हूं कि आप इस तरीके से ये काम कर लीजिए ताकि भविष्य में, फ्यूचर में आपको कोई दिक्कत ना हो। तो दोस्तों वाइफ की डेट ऑफ बर्थ हो गई, नेम हो गया, आधार हो गया, पैन कार्ड हो गया, सब कुछ आप अपडेट रखें Sparsh पे। Sparsh ppo में भी जरूर मेंशन करवाएं, नेम हो गया और डेट ऑफ बर्थ, ये दो चीजें तो बिल्कुल सही होनी चाहिए, नहीं तो आपकी डेथ के बाद फैमिली पेंशनर को pension लेने में दिक्कत हो सकती है। क्योंकि दोस्तों जो हमारा डिपार्टमेंट है वो भी एक सिविल डिपार्टमेंट है, हम भी बहुत से family pension स्टार्ट करवाते हैं, लेकिन हम भी आधार कार्ड देखते हैं वाइफ का, पैन कार्ड देखते हैं, अकाउंट नंबर देखते हैं, ज्वाइंट खाता देखते हैं, अगर कोई चीज मिसमैच होती है तो फिर हम भी family pension यहाँ पे नहीं दे पाते, लेकिन हम सही कार्रवाई बता देते हैं, हम फुल पेंशनर का सपोर्ट करते हैं और हम खुद ही कार्रवाई करवा के उनकी चीजें सही भी करवा देते हैं और कुछ टाइम बाद उनकी family pension भी लागू करवा देते हैं। तो दोस्तों हमारे डिपार्टमेंट में फिलहाल कोई दिक्कत नहीं है। जहां Sparsh की बात आती है वहां पे हम आपको गाइड करते रहते हैं कि किस तरीके से आपको करना है ताकि दिक्कत ना हो। तो दोस्तों ये कुछ जानकारियां थी जो मैंने आपको समझाई। इसके अनुसार आपको कोई और दिक्कत है तो आप नीचे कमेंट कर सकते हैं। वीडियो आपको अच्छा लगता है वीडियो को लाइक करें और इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, क्योंकि ऐसी जानकारियां अक्सर आपको मिलती रहती है इस चैनल के माध्यम से। Thank you so much.